इस सब्जी के आगे सभी नॉनवेज फेल हैं। दिख भी एकदम नॉनवेज जैसा रहा है और इसका रेट भी 400 से 500 रुपये किलो होता है। कभी-कभी तो ये उससे भी ज़्यादा हाई रेट का हो जाता है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल deshi various food में। तो इसे कहते हैं छत्तीसगढ़ में khukhdi. आप मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं। तो चलिए इस देसी khukhdi को हम एकदम देसी स्टाइल में बनाएंगे। अगर इसे बोलचाल की भाषा लेंगे तो इसे आप मशरूम भी कह सकते हैं, natural mushroom. khukhdi, पुटू, पुटू को बहुत सारे जगह रगड़ा भी कहा जाता है। ये दोनों चीज़ें बरसात के मौसम में जब बहुत ज़्यादा बिजली कड़कना स्टार्ट हो जाता है ना, तब ये ज़मीन से निकलता है, इसलिए इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी लगा हुआ रहता है। तो आप जब भी इसे मार्केट से लेकर आएँ तो आप इसे पहले आधा से पौन घंटा पानी में भिगो के रख लीजिए, ताकि जितना भी मिट्टी है ना वो पहले निकल जाए। उसके बाद आप इसे वॉश कीजिएगा तो आप देखिएगा कि इसको धोने में ना थोड़ा सा आसानी हो रहा है। तो यहाँ पर माँ ने पहले ही इसमें जितना भी मिट्टी था ना उसे बहुत ही अच्छे से धो ली थी और उसके बाद अब जितना भी खिला हुआ khukhdi है उसके जो पंखुड़ी है उसको अलग कर दे रही हैं और जो डंठल है ना उसको बीच से तोड़कर उसको एक साइड कर ले रही हैं। इसी तरीके से सभी khukhdi को माँ ने तोड़कर अलग कर दिया है और जो डंठल है उसको माँ ने पजल की सहायता से तीन चार पीसेस में कट कर लिया है। तो इसी तरह तरह से सभी खुखड़ियों को कट कर लिया गया है। तो चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पर प्लेट में मैंने सभी फोरन में डलने वाले सामान को ले लिया है, जिसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज है जिसे मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। हरी मिर्च एक हाफ टेबल स्पून जीरा, वन फोर टेबल स्पून मेथी दाना। यहाँ पर आप कोई भी कढ़ाई या ऑयल लें उससे आप बहुत ही अच्छे से गर्म कीजिएगा, क्योंकि अगर ये तेल या फिर कढ़ाई अगर अच्छे से गर्म नहीं होगा ना तो जितना भी khukhdi है ना वो एकदम कढ़ाई में चिपकना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने सरसों के तेल में थो सभी खड़े मसाले डाल दिए थे और उसके बाद प्याज प्याज को अच्छे से चलाकर मैं इसे ढक दूंगी और इसका एकदम गोल्डन ब्राउन होने का वेट करूंगी, एकदम बिरिस्ता की तरह। जैसे ही प्याज एकदम बिरिस्ता की तरह भुंजा जाएगा तब मैं इसमें जो khukhdi कट किया हुआ है उसे डाल रही हूँ। khukhdi कट करने वाला और प्याज वाला जो क्लिप था वो मेरे से डिलीट हो गया था, इसलिए मैं इस यहाँ पर ऐड नहीं कर पा रही हूँ। जैसे ही आप khukhdi डालेंगे ना प्याज में, कुछ समय बाद आप देखेंगे कि जो khukhdi है ना वो बहुत सारा पानी छोड़ देगा। तो आप इसे बिना ढके ही हाई फ्लेम में सात से आठ मिनट के लिए भूंजिएगा, जब तक से इसका पानी एकदम सूख ना जाए। यहाँ पर सात से आठ मिनट के बाद जो khukhdi का जो पानी है ना वो बहुत ही अच्छे से सूख गया था। तब मैं इसे अच्छे से चला ले रही हूँ और अब मैं यहाँ पर कुछ स्पाइसेस ऐड करूँगी, जिसमें है स्वाद अनुसार नमक, हाफ टेबल स्पून हल्दी और यहाँ पर मैं सिर्फ कलर के लिए यूज़ कर रही हूँ कश्मीरी मिर्च। इन सभी को डालकर अच्छे से भूंजना है हमें जब तक से khukhdi एकदम लाल ना भुंजा जाए।
khukhdi भूनते समय आप गैस का फ्लेम है उसे लो रखिएगा। जब तक से khukhdi भुंजा रहा है तब तक से हम मसाला देख लेते हैं जिसे हमें पीसना है। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में एक मीडियम साइज़ का प्याज, दो हरी मिर्च, हाफ टेबल स्पून धनिया, one four tablespoon black pepper, one tablespoon जीरा और दस लहसुन की कलियाँ ली हैं। इन सभी को जार में लेकर बहुत ही अच्छे से हमें इसका पेस्ट बना लेना है। तो हमारा मसाला भी बन के हो गया है तैयार। तो 10 से 15 मिनट के बाद जो khukhdi है ना वो बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है। तो अब मैं इसे अच्छे से चला ले रही हूँ। khukhdi छौंकते समय अगर आपने कढ़ाई या तेल को अच्छे से गर्म नहीं किया तो उसके बाद क्या होगा वो आपको मैं दिखाती हूँ। ये जो छोलनी है ना, इसमें जितना भी khukhdi चिपका हुआ है ना, वही चीज़ आपके कढ़ाई में भी चिपक जाएगा, जिससे आपका khukhdi एकदम जलने लगेगा और मसाला जो khukhdi है ना वो भी भुंजा नहीं पाएगा। तो यहाँ पर khukhdi बहुत ही अच्छे से भुंजा गया था, तब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मसाला जिसे हमने पीसा था, और जो जार में थोड़ा बहुत मसाला रहता है उसमें मैंने पानी डालकर उसके भी डाल दिया है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हमें लो फ्लेम पे छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट के बाद हमारा जो khukhdi है वो बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है। उसका जो मसाला है वो भी बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है, क्योंकि आप देख सकते हैं जो तेल है ना वो एकदम साइड हो गया है। तो अब मैं इसको गार्निश करूँगी धनिया पत्ता से। अगर आपको सूखा सब्जी खाने का शौक़ है या फिर आ, अच्छा लगता है तो आप इस तरीके से भी खा सकते हैं या फिर सर्व कर सकते हैं। पर मैं यहाँ पर आधा कप के करीब ही पानी डालूँगी, जिससे जितना भी मसाला है ना वो एक दूसरे में अच्छे से चिपक जाए। तो आधा कप पानी डालने के बाद मैं इसको हाई फ्लेम पर ही चला ले रही हूँ। चलाते चलाते ही जो हमारा पानी था ना वो भी सूख गया है और जो हमारा khukhdi है ना वो भी बनके तैयार हो गया है। तो अब मैं गैस को कर देती हूँ बंद और अब मैं आपको यहाँ पर सर्व करके दिखाती हूँ। दिखने में एकदम दिख रहा है ना मटन टाइप से या फिर चिकन टाइप से। तो आप भी अपने घर में इस तरीके से khukhdi ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपको ये रेसिपी कैसा लगा कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और खूब सारा कमेंट्स कीजिएगा। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए।